आज की जो सच्ची घटना मैं आपके सामने लेकर आई हूँ, इसमें एक तरफा प्यार में एक लड़की की केरोसिन तेल डालकर ले ली जाती है जान। वीडियो का अगर पूरा जानना है, घटना के सारे फैक्ट आपको जानने हैं, तो आपको हमारे साथ वीडियो में अंत तक बने रहना होगा। राम राम, नमस्कार, मैं महक चौधरी लेकर आई हूँ आपके सामने यूपी के मुरादाबाद के एक लाइन पार नाम की एक जगह है जहाँ की ये सच्ची घटना है। यहाँ पर एक व्यक्ति होता है जिसका नाम होता है महावीर, जिसकी दो बेटियां होती हैं और एक छोटा बेटा होता है। छोटा बड़ी बेटी की वो शादी कर चुका है और जो छोटी बेटी है उसका नाम है पूनम। देखने में बेहद ही खूबसूरत है, लेकिन वो सेल्फ डिपेंडेंट है। अपना उसने खुद का एक बुटीक चला रखा है और सुबह शाम वो अपने बुटीक से जाती है और आती है। और इसी सिलसिले में एक लड़का जिसका नाम होता है शिवदत्त, वो उसको देख लेता है और उसको देखकर जब भी उससे बात करता तब ये कहता कि मुझे तुमसे शादी करनी है और मैं तुम्हारे बगैर नहीं रह सकता। इस बात को वो लड़की पूनम अपने पिता महावीर को बताती है, कहती है कि पापा ये लड़का मुझे रोज परेशान करता है और आप इसके खिलाफ कुछ करिए। तभी वो उसको धमकाता है, लेकिन वो उस समय तो वहां से चुप चला जाता है, लेकिन शिवदत्त अपनी हरकतों से बाज नहीं आता है और फिर भी वो उस लड़की को बार बार छेड़ता है। तभी कुछ लोग उसके साथ के कहते हैं कि तुम इसके खिलाफ पुलिस कंप्लेंट करो जिससे कि ये इन हरकतों को करने से रुक जाए। तभी से जो उसका पिता है लड़की का महावीर, वो पुलिस कंप्लेंट दर्ज कर देता है कि ये मेरी लड़की को परेशान करता है और इसके चलते पुलिस की तरफ से उसको नोटिस भी आता है। लेकिन जब उसको नोटिस आता है तो उसको बहुत ही गुस्सा आता है। गुस्सा आने के बाद वो अब उस गुस्से को उस लड़की पर निकालता है और वो शिवदत्त है जो उसके पिता का नाम है महीलाल, जो कि अपने बेटे की ही साइड में रहता है। जैसा उसका बेटा कहता वैसा ही वह करता है। जबकि यहाँ पर उसको अपने बेटे को समझाना चाहिए था कि जो भी तुम कर रहे हो ये गलत है, लेकिन यहाँ पर कुछ उल्टा ही होता है और शिवदत्त को इतना गुस्सा आता है कि वो एक केरोसिन तेल की बोतल लेता है, कट्टी कह सकते हो आप उसको, जिसमें पाँच लीटर तेल आता है, उसको लेकर जाता है और अपने साथ माचिस लेकर जाता है। साथ ही में उसका पिता महिलाल भी होता है। जैसे उस लड़की पूनम के वो घर पर जाता है, उस समय उसका बेटा और उस लड़की का पिता, यानी उस लड़की का भाई और उस लड़की का पिता, दोनों घर से बाहर थे अपने किसी काम से। और उसकी माँ जैसे ही बाथरूम में नहाने के लिए जाती है तभी उसके घर में शिवदत्त आ जाता है और शिवदत्त आने के बाद बस एक आवाज़ लगाता है, पूनम। पूनम जैसे ही अंदर से आती है तो शिवदत्त उस पर सारी कट्टी पेट्रोल की, केरोसिन की उड़ेल देता है और तुरंत माचिस की तिल्ली उस पर छोड़ देता है और वो धू धू करके जलने लगती है। जैसे ही वो चीखती चिल्लाती है, उसकी माँ बाथरूम से भाग कर आती है और जैसे ही उसको बुझाया जाता है उसकी आग को, तब तक वहाँ से वो लड़का और उसका पिता महीलाल भाग चुके थे। गांव के भी आसपास के लोग आ जाते हैं, सभी उसको, उसके जो उसमें आग लगी हुई थी उसको बुझाकर उसको हॉस्पिटल लेकर जाते हैं। हॉस्पिटल वाले कह देते हैं कि इसका नब्बे प्रतिशत शरीर जल चुका है, आप इसको यहाँ से किसी बड़े हॉस्पिटल में ले जाइए। वो वहाँ से उसको सफदरजंग दिल्ली में पड़ता है, इस हॉस्पिटल के लिए रेफर कर देते हैं। और जैसे ही वो सफदरजंग में उसको लेकर जाते हैं, कुछ ही समय में सफदरजंग के डॉक्टर भी उसको मृत घोषित कर देते हैं। जैसे ही परिवार को, गांव वालों को इस बात का पता चलता है तो गांव वाले धरने पर बैठ जाते हैं और कहते हैं कि ये इंसान नहीं, इंसान की शक्ल में छुपा हुआ भेड़िया है, इसको इस गांव में रहने का कोई अधिकार नहीं है। सारे गांव वाले एकजुट हो जाते हैं और शिवदत्त और उसके पिता महिलाल के खिलाफ नारेबाजी करने लगते हैं और पुलिस से मदद मांगते हैं। पुलिस भी शिवदत्त को अरेस्ट कर लेती है और उसके पिता को भी अरेस्ट कर लेती है और लड़की के परिवार वालों के तहरीर पे उनको जेल में डाल देती है। एक ऐसा मामला हमारे सामने आया है जिसमें एक मासूम की जान चली जाती है, जिसकी ना कोई गलती थी, जिसने अपने माता पिता की इज्जत को सर्वोपरि रखा और ऐसे राह चलते आवारा जो लड़के हैं उनसे कोई ताल्लुक नहीं रखा। यहाँ पर शायद टाइम से उस लड़की को पुलिस की मदद मिल जाती तो शायद आज वो हम सब के साथ जिंदा होती। तो ये सच्ची घटना लाने का सिर्फ एक ही उद्देश्य है, कोई अगर आपको परेशान करता है तो उसके उसको हल्के में ना लें, उसके खिलाफ आप सख्त कार्रवाई करवाएं और सख्त से सख्त इंतजाम कराएं, उस पर विश्वास ना करें। शायद वो लड़की अपना दरवाज़ा नहीं खोलती तो शायद आज वो जीवित होती। वीडियो कैसा ऐसा किसी के साथ हो, इसीलिए हम इन घटनाओं को लेकर आते हैं। बहुत जल्द फिर आती है ऐसी एक सच्ची घटना के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।